हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Chapter-13 जिसका नाम है Symmetry, इसका इंट्रोडक्शन। पहले तो हम जान लेते हैं कि Symmetry होता क्या है, कि अगर कोई फिगर दे रखा है या कोई फिर बिल्डिंग दे रखी है या कोई भी चीज़ दे रखी है, उसको अगर हम किसी स्पेसिफिक लाइन से कट करें तो उस कट करने के बाद जो दोनों पार्ट्स होंगे वो अगर सेम हैं तो हम कहते हैं कि वो फिगर जो है वो सिमेट्रिक है। और जिस लाइन के रिस्पेक्ट में वो दो पार्ट इक्वल थे उसको हम बोलते हैं लाइन ऑफ Symmetry. एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे एक फिगर बना लेते हैं। यहाँ पे जैसे हमने ये एक इस तरह से सर्कल बनाया, ठीक है, ये सर्कल हो गया। अब अगर इस सर्कल की हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम एक ऐसी लाइन खींचें जो इसके सेंटर से होके जाए, जिसको हम डायामीटर भी बोलते हैं, तो उस लाइन के रिस्पेक्ट में जैसे हम यहाँ पे एग्जांपल के लिए इस तरह से ये डॉट डॉट करके खींच देते हैं लाइन, तो अब ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट बिल्कुल सेम है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला फिगर जो है वो इस लाइन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिक है। तो ये डिपेंड करता है कि आप लाइन कहाँ पर से खींच रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर से एक कॉर्ड इस तरह से खींच दूं जो कि सेंटर से होके ना जाए, तो अब ये फिगर जो है वो इस लाइन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिक नहीं है। तो फिगर सिमेट्रिक कब होता है कि हमें उसकी लाइन ऑफ Symmetry मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इसके दो आंखें बना देते हैं इस तरह से, अभी तक ये सर्कल था तो हम कहीं से भी कोई डायामीटर लेते, ये फिगर सिमेट्रिक था। लेकिन अब हमने जब ये इस तरह से फेस बना दिया, स्माइली फेस, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हम देखें तो यहाँ से अगर हम इस तरह से लाइन खींच रहे तब तो ये सिमेट्रिक है, क्योंकि यहाँ पे एक आंख है, यहाँ पे एक आंख है, ये आधा स्माइल इधर है, आधा स्माइल इधर है, तो ये सिमेट्रिक है। लेकिन इसके अलावा अगर हम कहीं से भी कोई लाइन खींचेंगे तो ये फिगर सिमेट्रिक नहीं होगा। जैसे हम अगर इस तरह से लाइन ले लेते हैं तो यहाँ पर तो ये स्माइली फेस है और ये जो है दो आंखें हैं, लेकिन इधर आंखें नहीं है और इधर फेस नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिमेट्रिक नहीं रह जाएगा, ठीक है। इसी तरह से एक और एग्जांपल ले लेते हैं और सिमेट्रिक के बारे में हम बता देते हैं कि यहाँ पे ये जैसे हमने लाइन खींची, ठीक है, तो यहाँ पे ये स्माइली फेस थोड़ा सा अलग है क्योंकि इधर थोड़ा अलग है, इधर थोड़ा अलग है, हाथ में एक्यूरेसी नहीं आती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि थोड़ी बहुत एरर हो तो चल जाएगा, ऐसा नहीं है। एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट सेम होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम दूसरा फिगर बनाएं तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक स्क्वायर्ड पेपर ले लेते हैं इस तरह से। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें स्क्वायर्ड पेपर है या रेक्टेंगुलर पेपर है, ये स्क्वायर्ड पेपर नहीं क्योंकि इसकी ये लेंथ ज़्यादा है और ब्रेथ कम है। तो यहाँ पे ये जो है अगर इस लाइंस के रिस्पेक्ट में देखें तो इधर और इधर सेम रहेगा, इसका मतलब ये सिमेट्रिक फिगर है। और इस तरह से अगर हम ये लाइन ले लेते हैं तो इधर और इधर सेम रहेगा, तो इस लाइन के रिस्पेक्ट में भी सिमेट्रिक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिमेट्रिक फिगर के लिए सिर्फ हमें एक लाइन मिल जाए तो हम बोल देंगे कि वो फिगर जो है सिमेट्रिक है। और ये जो लाइन होती है ना, इसको हम सिमेट्रिक लाइन बोलते हैं और मिरर लाइन भी बोलते हैं। इस तरह से एक और एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे हम एक रफ फिगर बना लेते हैं ये, बटरफ्लाई का। ये बुक का फिगर है, तो मैं इसको रफली बना रहा हूं ऐसे ही। यहाँ पे ये ठीक है, तो इस तरह से ये फिगर बना लिया। अब अगर हम इसको देखें तो यहाँ से अगर हम एक लाइन डाल देते हैं इस तरह से, तो ये फिगर क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा, यानी इधर वाला पार्ट और इधर वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम हो जाएगा। तो इसका मतलब ये भी सिमेट्रिक फिगर है। तो फिगर सिमेट्रिक कौन सा नहीं होता है, जिसके पास कोई भी लाइन ऑफ Symmetry ना मिले वो फिगर सिमेट्रिक नहीं होता है। जिसके पास एक भी लाइन सिमेट्रिक लाइन मिल गई तो वो फिगर हमारा सिमेट्रिक होगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे। ये तो हमारा इंट्रोडक्शन था सिमेट्रिक का। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा line of symmetry. Line of symmetry क्या होता है, अभी हमने बताया था कि जिस लाइन के रिस्पेक्ट में फिगर जो है वो एग्जैक्टली सेम हो जाए। अब लाइन ऑफ Symmetry जो है वो किसी किसी फिगर के लिए एक हो सकती है, दो हो सकती हैं, तीन हो सकती हैं, चार हो सकती हैं, इनफाइनाइट हो सकती हैं, या फिर एक भी नहीं हो सकती है। ऐसे भी फिगर होते हैं जिनकी कोई भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं होती है। तो हम यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक एग्जांपल्स करेंगे, तो जिसमें हमारा पहला एग्जांपल रहेगा स्क्वायर। स्क्वायर के बारे में हम जानते हैं क्या होता है, जिसकी हर एक साइड क्या हो, इक्वल लेंथ की हो। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक स्क्वायर बना लेते हैं जिसकी हम लेंथ ले लेते हैं थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, और चारे, चारों साइड्स इक्वल लेंथ की होती हैं, तो यहाँ पे हम ये भी थ्री सेंटीमीटर की ले लेंगे इस तरह से, और इसको भी ले लेंगे इस तरह से, और फिर इसको इस तरह से मिला देंगे। तो ये हमारा एक स्क्वायर हो गया। अब अगर हम इस स्क्वायर को देखें तो यहाँ पर देखो, अगर हम इसको एग्जैक्टली बीस से कैंसिल आउट करें, यानी कि हम इसको एग्जैक्टली बीस से होगा, ठीक है, जैसे यहाँ पे ये थ्री है ना, तो ये वन एंड हाफ से, यहाँ से अगर हम इसको इस तरह से लाइन खींचते हैं तो ये हमारी है लाइन ऑफ Symmetry. इसी तरह से हम दूसरी लाइन कहाँ से खींच सकते हैं, इसके बिल्कुल बीच से, तो यहाँ पे ये हमारी क्या है, दूसरी लाइन ऑफ Symmetry हो गई। अब चूंकि ये स्क्वायर पेपर है, स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि जिसकी डायागोनल जो होती है ना, ये भी हमारी क्या हो एग्जैक्टली यहाँ पे 90 डिग्री पे काटती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इसका डायागोनल ले तो यहाँ पे ये डायागोनल है हमारा, तो डायागोनल के इधर साइड में और इधर साइड में एग्जैक्टली सेम होगा। तो इसका मतलब एक ये लाइन ऑफ Symmetry हो गई। तो यहाँ पे हम लाइन भी डाल देते हैं, ये एल वन मान लेते हैं, ये एल टू, ये एल थ्री। सिमिलरली एक ये लाइन ऑफ Symmetry होगी, इसको हम मान लेते हैं एल फोर।
तो चार लाइन ऑफ Symmetry मिल गई। अब हम इसको देखें कि हमें और कोई लाइन ऑफ Symmetry मिल सकती है। अगर हम कोई यहाँ पे इस तरह से लाइन खींच देते हैं तो यहाँ पे अगर हम लाइन इस तरह से खींचते हैं तो इधर वाला पार्ट ज़्यादा हो जाएगा, इधर वाला पार्ट कम हो जाएगा। अब इसका इधर वाला ये जब कम है, यहाँ पे लेंथ कम है और इधर वाला ज़्यादा है, तो ये एग्जैक्टली सेम तो नहीं हुए। तो इसका मतलब इसके अलावा और कोई लाइन ऑफ Symmetry नहीं हो सकती। तो स्क्वायर के पास कितनी लाइन ऑफ Symmetry होती हैं, यहाँ पे फोर। तो यहाँ पे लिखेंगे हम रेक्टेंगल। रेक्टेंगल क्या होता है, जिसकी अपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल लेंथ की हों। तो अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसकी जो लेंथ है वो ले लेते हैं हम फोर सेंटीमीटर इस तरह से, और इसकी जो ब्रेथ है वो ले लेते हैं हम थ्री सेंटीमीटर इस तरह से। तो यहाँ पे ये अपोजिट साइड्स क्या हो गई, इक्वल लेंथ की हो गई। यहाँ पे जो लेंथ है वो हमारी है फोर सेंटीमीटर और ब्रेथ जो है वो थ्री सेंटीमीटर है। अब हम यहाँ पे लाइन ऑफ Symmetry की बात करें तो यहाँ पे अगर हम ये जो फोर है ना इसके एग्जैक्टली बीच से यहाँ से एक लाइन इस तरह से खींचते हैं, ठीक है, तो ये हमारा क्या होगा, लाइन ऑफ Symmetry होगा, क्योंकि इसके इधर वाला पार्ट और इधर वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम होगा। तो ये हो गया एल वन। सिमिलरली यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ से अगर लाइन ऑफ Symmetry इस तरह से खींच रहे हैं तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम होगा, तो ये लाइन ऑफ Symmetry होगा। लेकिन अगर हम इसके डायगोनल की बात करें तो यहाँ पे देखो, ये हमने अगर इसका डायगोनल लिया इस तरह से तो ये लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ये वाला जो कोना है ना वो इधर निकल जाएगा और ये वाला कोना जो है वो इधर निकल जाएगा। तो यहाँ पे इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल ले सकते हैं इस पेपर का। यहाँ पे हमने पेपर लिया, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसके कोने को इस तरह से पकड़ लेते हैं और इसको मोड़ते हैं। तो यहाँ पे जब हम इसको मोड़ेंगे तो ये हमारा क्या होगा, देखो इसका कोना इधर निकल गया और इसका कोना अलग निकल गया। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये देखो, ये कोना इधर आ गया, ये कोना इधर आ गया, ये कोने आपस में नहीं मिले। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिमेट्रिक नहीं होगा। तो बी वाला जो है ना उसके पास दो लाइन ऑफ Symmetry होंगी, एक तो ये L1 और दूसरा L2। तो यहाँ पे इसकी लाइन ऑफ Symmetry कितनी हो जाएगी, दो, एक ये वर्टिकल और एक ये हॉरिजॉन्टल। इसी तरह से हम एक और फिगर ले लेते हैं जिसका नाम है सर्कल। तो यहाँ पे सी वाले की बात करते हैं, ये है हमारा सर्कल। अब अगर हम सर्कल की बात करें तो यहाँ पे पहले हम सर्कल बना लेते हैं। ये हमने सर्कल बना लिया, ठीक है। अब अगर इसको देखो तो इसके पास लाइन ऑफ Symmetry कितनी होंगी, पहले तो इसकी लाइन ऑफ Symmetry होगी क्या, इसकी लाइन ऑफ Symmetry वो होगी जो इसके सेंटर से होके जाए। जैसे हमने यहाँ पे इस तरह से ये लाइन ऑफ Symmetry खींच ली। तो अब यहाँ पे ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट एग्जैक्टली सेम है, इसका मतलब ये हमारी लाइन ऑफ Symmetry है। इसी तरह से अगर हम इसको इस तरह से देखें तो ये भी हमारी लाइन ऑफ Symmetry हो गई। इस तरह से हम इसकी एक और इधर से ले लें तो ये हमारी लाइन ऑफ Symmetry हो गई। इस तरह से हम यहाँ पे और ले लें तो ये लाइन ऑफ Symmetry हो गई। तो इस तरह की कितनी लाइन ऑफ Symmetry हो सकती हैं, हम जितने इसकी डायामीटर बना, बना सकते हैं। तो इसके डायामीटर कितने हम बना सकते हैं, इनफाइनाइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो है लाइन ऑफ Symmetry इनफाइनाइट होंगी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इनफाइनाइट लाइन ऑफ Symmetry. अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमने कौन सा फिगर लिया है, डी वाला। डी वाला हमने लिया है इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी हर एक साइड क्या हो, इक्वल लेंथ की हो। तो अब यहाँ पे हम एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना लेते हैं। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाते कैसे हैं, जैसे हम यहाँ पे अगर बनाए यहाँ पे फोर लेंथ का, इस तरह से हमने एक ये बेस बना लिया फोर का। अब इसको हम कैसे बनाएंगे, तो हम एक ये लेंगे प्रकार जिसको हम कैंपस बोलते हैं। तो यहाँ पे इसको हम इस तरह से ले लेंगे। पहले हम क्या करेंगे, इसकी ये वाली लाइन जो है, इसकी लेंथ जो है वो इसकी कैंपस में फिल करेंगे इस तरह से, और फिर इसका इस कोने पे रखेंगे और इस तरह से एक आर्क बनाएंगे, इस कोने पे रखेंगे और इस तरह से ये आर्क बनाएंगे। तो हमें जो दोनों आर्क जहाँ पे मिल रहे हैं ना, उस पॉइंट को लेना है। तो हम इस पॉइंट को इस तरह से ले लेंगे और फिर इसके बाद में ये जो हमने आर्क बनाया इसको मिटा देंगे इस तरह से। और फिर क्या करेंगे, इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ मिला देंगे इस तरह से, और फिर इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ मिला देंगे। तो ये हमारा बन गया एक इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल में लाइन ऑफ Symmetry क्या हो सकती है, ये हो सकती है। देखो यहाँ से हमने एक लाइन खींची इस तरह से, तो अब यहाँ पे ये वाला साइड, इधर वाला जो फिगर है और इधर वाला जो फिगर है वो एग्जैक्टली सेम है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक लाइन ऑफ Symmetry हो जाएगी। अब चूंकि यहाँ पे ये लेंथ, ये लेंथ, ये लेंथ सारी सेम है, तो एक हमारी ये लाइन ऑफ Symmetry हो जाएगी और तीसरी जो है वो ये हमारी लाइन ऑफ Symmetry हो जाएगी। इसके अलावा कोई लाइन ऑफ Symmetry नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके पास थ्री लाइन ऑफ Symmetry हो जाएंगी। नेक्स्ट आते हैं हम ई वाले पे। तो ई वाला हमने फिगर क्या ले रखा है, आइसोसेलेस ट्राइंगल। तो यहाँ पे हम लिखेंगे आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी दो साइड्स जो हैं वो इक्वल लेंथ की हो। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, दो साइड्स को इक्वल लेंथ की ले लेते हैं और तीसरी साइड हमारी उसके इक्वल ना हो तो हम यहाँ पे करते हैं ये कि ये ले लेते हैं थ्री सेंटीमीटर, ये ले लेते हैं थ्री सेंटीमीटर और इसको इस तरह से मिला देते हैं। तो अब यहाँ पे ये एक ट्राइंगल है जिसकी ये साइड ये साइड इक्वल है और ये साइड हम देख भी सकते हैं कि इसमें किसी से भी इक्वल नहीं है। तो अगर हम इसकी लाइन ऑफ Symmetry देखें तो यहाँ से हम इस तरह से एक लाइन खींचते हैं, बिल्कुल सेंटर से होके जाए, इस तरह इधर बराबर होना चाहिए लेंथ जो है ये वाली, ठीक है। तो ये जो फिगर और ये जो फिगर है वो एग्जैक्टली सेम है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी लाइन ऑफ Symmetry ये हो जाएगी। इसके अलावा इसके पास कोई भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी, क्योंकि हम यहाँ पे अगर इसको इस तरह से करने की कोशिश करें तो ये कोना हमारा अलग जाएगा, ये हमारा अलग जाएगा। तो इसका मतलब आइसोसेलेस ट्राइंगल है उसके पास एक ही लाइन ऑफ Symmetry होती है। नेक्स्ट आता है हमारा एफ वाला पार्ट। एफ वाले में हम क्या करते हैं, स्केलन ट्राइंगल। स्केलन ट्राइंगल क्या होता है, जिसकी कोई भी साइड जो है वो इक्वल नहीं होनी चाहिए, सारी साइड्स क्या हों, अलग अलग लेंथ की हों। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस तरह से एक ट्राइंगल बना लेते हैं जिसकी हर एक साइड अलग अलग लेंथ की हो। तो हमने पहली जो ली है वो ली है थ्री सेंटीमीटर इस तरह से, और जो सेकंड ली है हमने उसको हम ले लेते हैं इस तरह से फोर सेंटीमीटर, ठीक है। और ये हमारी क्या आ जाएगी, यहाँ पे हम देख सकते हैं ये हमारी थ्री सेंटीमीटर आ गई। तो हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा बढ़ा लेते हैं, ये फोर था ना, इसको कर लेते हैं हम फाइव, ठीक है। तो अब इसको अगर हमने फाइव किया तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तीसरा वाला, ये हमारा आ गया थ्री फिफ्टी, यानी कि थ्री एंड हाफ। तो अब यहाँ पे ये सारी जो है वो अलग अलग लेंथ की हैं, ये थ्री है, ये फाइव है और ये थ्री पॉइंट फाइव है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जब साइड कोई भी इक्वल नहीं है तो अगर हम इस तरह से कोई लाइन खींचना चाहें तो ये वाला कोना कहाँ जाएगा, ये यहाँ पे आएगा, और ये वाला कहाँ जाएगा, ये यहाँ पे आएगा। और इस तरह से अगर हम इसको इस तरह से लेना चाहें तो ये वाला कोना इधर आएगा, ये वाला इधर जाएगा, आपस में कहीं नहीं मिलेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्केलन ट्रायंगल जो है वो उसके पास कोई भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं है। तो इसके पास कितनी लाइन ऑफ Symmetry होंगी, जीरो। अब आते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे। तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मेकिंग सिमेट्रिक फिगर। हमारे जो है वो क्वेश्चन किस तरह के आएंगे कि हमें एक फिगर दे रखा होगा जो कि आधा होगा, और एक लाइन ऑफ Symmetry दे रखी होगी और हमसे कहेगा कि इसको कंप्लीट करो। अब एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पे ये एक फिगर ले लिया, इसमें हमने ये जो है वो लाइन ऑफ Symmetry ली है और ये एक ट्राइंगल बना रखा है। तो अब लाइन ऑफ Symmetry ये है, इसका मतलब ऐसा ही फिगर जो है वो इधर भी होना चाहिए। इसको हम लोग मिरर लाइन भी बोलते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसमें यहाँ पे एक मिरर रख के देखेंगे कि मिरर में ये कैसा दिखेगा, और जैसा मिरर में दिखेगा वैसे ही हम यहाँ पे बना देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये कैसा होगा, हम इसको यहाँ पे ये कैंपस रखेंगे और इसकी ये डिस्टेंस भर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ से अगर हम चेक करें तो ये हमारा सेम है, तो इसका मतलब यहाँ पे हम दोनों तरफ इस तरह से आर्क लगा देंगे, इस तरह से आर्क लगा देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक पॉइंट मिल जाएगा जहाँ पर दोनों आर्क कट कर रहे होंगे। तो उस पॉइंट को हम थोड़ा डार्क कर लेते हैं इस तरह से और फिर इस आर्क को मिटा देते हैं। अब यहाँ पे इस पॉइंट से हम इस पॉइंट को मिला देंगे, इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला देंगे, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, इस तरह से इस तरह से मिला देंगे और यहाँ पे इस तरह से मिला देंगे। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जैसा इधर फिगर है सेम टू सेम इधर है, तो इसका मतलब हमने इस फिगर को कंप्लीट कर दिया। तो इस तरह के हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे एक्सरसाइज में, तो उनको हम एक्सरसाइज में करेंगे। नेक्स्ट है हमारा रिफ्लेक्शन एंड Symmetry. तो रिफ्लेक्शन और Symmetry में फर्क क्या होता है? Symmetry में क्या होता है कि कोई फिगर हमें दे रखा होगा, ठीक है, जैसे हमने एग्जाम्पल के लिए बटरफ्लाई लिया था, इमोजी वाला जो है एग्जाम्पल लिया था, तो ये एक कंप्लीट फिगर दे रखा है और उसमें हमें एक लाइन ऑफ Symmetry मिल जाए जिसको हम मिरर लाइन भी बोलते हैं, तो हम बोल देंगे कि वो फिगर सिमेट्रिक है। जैसे हमने बटरफ्लाई का एग्जाम्पल लिया था। रिफ्लेक्शन क्या होता है कि हमें एक फिगर दे रखा होगा और हम एक मिरर रखेंगे या मिरर लाइन या सिमेट्रिक लाइन उसके फिगर के आस पड़ोस कहीं पे लेंगे, तो वो फिगर जो है जैसा मिरर में दिखाई देगा वही उसका रिफ्लेक्शन होगा, यानी उसी को हम रिफ्लेक्शन बोलेंगे। तो Symmetry और रिफ्लेक्शन में बेसिकली इतना ही फर्क होता है कि सिमेट्रिक जो है वो एक कंप्लीट फिगर होगा, उसमें हमें एक कोई लाइन ऑफ Symmetry मिल जाए तो उसको हम सिमेट्रिक फिगर बोलते हैं। और रिफ्लेक्शन क्या होता है कि हमें एक फिगर दे रखा होगा, उस फिगर के दूर हम कहीं पे लाइन ऑफ Symmetry लेंगे तो उस फिगर को हम मिरर में देखेंगे कि वो कैसा दिखेगा। एग्जाम्पल के लिए ये आर है, पहले हम ओ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे इसको हम Symmetry और रिफ्लेक्शन में फर्क बता देते हैं। तो यहाँ पे ये जो ओ है, ठीक है, अब अगर हम इस फिगर के अंदर कहीं पे इस तरह से लाइन खींच रहे हैं तो ये क्या होगा, सिमेट्रिक फिगर होगा। अब अगर हम यहाँ कहीं पे इस तरह से ले रहे हैं ये लाइन ऑफ Symmetry, जिसको हम मिरर लाइन भी बोलते हैं, तो इस फिगर को अगर हम मिरर में देखेंगे तो वो कैसा दिखेगा, ओ ही दिखेगा। तो इसलिए इसको बोलेंगे कि ये जो है वो इसका रिफ्लेक्शन है, यानी रिफ्लेक्शन हमें बनाना पड़ता है। अब यहाँ पे देखो, ये हमारा एक वर्टिकल लाइन हो गई। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे लाइन खींचें तो ये हमारा मिरर में किस तरह से दिखेगा, ओ ही दिखेगा। यहाँ पे अगर हम खींचे तो ये भी ओ ही दिखेगा, और इस तरह से अगर हम यहाँ पे देखें तो ये भी ओ दिखेगा। तो इसका मतलब हम इसमें वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और कैसी भी अगर हम लाइन ऑफ Symmetry ले रहे हैं तो ये सेम फिगर दिख रहा है, ठीक है। इसी तरह से हम अगर आई के लिए देखें तो यहाँ पे ये हमारा अगर हमने ले लिया मिरर लाइन तो इसमें कैसा दिखेगा, ये ऐसा ही दिखेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारा सिमेट्रिक है और इसकी लाइन ऑफ Symmetry क्या होगी, ये होगी। इस तरह से अगर हम ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पे भी ये ऐसा ही दिखेगा आई टाइप का, तो यहाँ पर ये भी हमारी लाइन ऑफ Symmetry होगी। इस तरह से अगर हम आर के ऊपर आते हैं तो अगर हम यहाँ पे कोई लाइन ऑफ Symmetry ले रहे हैं, ठीक है, तो ये ये कैसा दिखेगा, यहाँ पे मिरर रख के चेक कर सकते हैं, ये हमारा दिखेगा इस तरह का, यानी उल्टा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे ये फिगर अलग दिख रहा है, ये अलग दिख रहा है, तो इसका मतलब ये लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी। सिमिलरली अगर हम इस तरह से ले लेते हैं ये, तो यहाँ पर क्या होगा, ये हमारा इस तरह से दिखेगा, उल्टा हो जाएगा। तो ये भी हमारी लाइन ऑफ Symmetry नहीं रहेगी, ये भी हमारी लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी, ये भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी। तो इसका रिफ्लेक्शन जो है वो सेम नहीं होगा। अब आते हैं हम ये एम पर। एम हमारा दे रखा है इधर, यहाँ पे अगर हम ये एक लाइन बना लेते हैं तो यहाँ पे ये मिरर में कैसा दिखेगा, ये एम ही दिखेगा। यहाँ पे ये कैसा दिखेगा, ये एम ही दिखेगा। इसका मतलब ये दो हैं, इसकी सिमेट्रिक लाइन हो गई। लेकिन अगर हम ऊपर की तरफ देखें, यहाँ पे अगर हम रिफ्लेक्शन देखें तो ये कैसा हो जाएगा, ये डब्लू की तरह हो जाएगा। अब यहाँ पे ये एम है, ये डब्लू है, अलग अलग फिगर है, तो इसका मतलब ये लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी। और अगर हम इसको यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी ये डब्लू हो जाएगा। तो ये भी हमारा सिमेट्रिक फिगर नहीं होगा, यानी ये इसका रिफ्लेक्शन नहीं होगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, ये हमारा डी वाला दे रखा है। अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे ये कैसा हो जाएगा, ये हमारा ऐसा हो जाएगा। और इधर से अगर हम देखें तो यहाँ पे ये कैसा हो जाएगा, यहाँ पे भी ये ऐसा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये फिगर और ये फिगर इससे अलग हैं, तो इसका मतलब ये भी हमारा और ये भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं होगी। अगर हम ऊपर की तरफ देखें इस तरह से तो ये हमारा डी ही रहेगा, और इधर नीचे देखेंगे तब भी ये हमारा डी रहेगा। तो इसका मतलब इसके पास दो लाइन ऑफ Symmetry हो गई, एक ये हॉरिजॉन्टल, दोनों हॉरिजॉन्टल हैं। तो इस तरह के लेटर्स को हम जो है वो रिफ्लेक्शन देख सकते हैं। तो इंट्रोडक्शन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे एक्सरसाइजेज। आज के लिए बस इतना ही।